आज मैं आपके साथ शेयर करी हूँ चिकन सुक्खा की रेसिपी जो बहुत ही चटपटी चटकारेदार बन कर तयार होती है बहुत ही टेस्टी लगता है जो साउथ की रेसिपी है आप लोग भी ट्राइ करें और इस चिकन सुक्खा को आप किसी भी रोटी नान पराठे के आप अलेकुम वैलकम तो कहकरशा खाना खजाना आई होप आप सब ठीक होंगे तो चली सुरू करते बनाना बिसमिल्ला एक फ्राइपेन ले लिए फ्राइपेन में मैंने ब्रेड चमस धनिया डाला साबुत धनिया यह और हाप स्पून जीरा और हाप स्पून सॉप और चा कश्मीरी मिर्च अगर पास नहीं आप कोह さい, इस के जगगा आप पॉर्ड्र भी ले सकते है। और इन सब मसालों को एकडम अच्छे से रोष्ट कर लेना है। अच्छे से भूनना चाहिए, बहुत जादा डार्क नहीं करना बट अच्छे से भूनना चाहिए। यह देखे, कलर चेंज हो जाना चाहिए, यह आपको देखकर समझ में आ रहा होगा। बहुत अच्छे से भून लिया और ठंडा होने के बादी से ग्राइंट कर लेना है फिर मैंने एक पैन ले लिया अलक से और फिर उसमें मैंने ओयल डाला ओयल मैंने 5-6 चमज डाला है 800 चिकन के हिसाब से मैं बना रही हूँ और थोड़ा सा हाप स्पून मैंने सौफ डाला और यह कड़ी पता है कड़ी पता का दो डाली डालना है इसमें यह देखें दो डाली डाला और जब कड़ी पता चिटक गया तो इसमें मैंने 2 मीडियम साइज के प्यास को मैंने चौप क क्क्राब ज Howard the ऐख्य एग्दम गोल्डन कलर का करना है धियान रखे प्याज उछ्वर अर्ची से जफ पर दढ़ना हो गया फिर मैंने इसमें 10 जॉद्मड़ी दरखा को अध्रार्ञ उर ले और फिर मैंने एक चोथाई चमच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक नमक आप अपने टीष्ट की हिसाब से एड़ कर ले जितना आपको पसंदे नमक हल्दी डालने के बाद इसे अच्छे से भूनना है पांच से चेमनेट इसे हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे फ्लेम को लो स्मैल होता है वो सब निकल जाता है तो इस स्टेश पे भूनना बहुत जरूरी होता है अद्रकल हसन और प्यास के साथ फिर जो मैंने चिकन सुका का मसाला पिस कर रखा था ना वो डाला सबसे में मसाला यह है तो यह मसाला जरूर ट्राए करें आप लोग बनाए यह देखे इस तरीके से मैंने डाला सारा मसाला और फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाला डालने के बाद भी सेम भूनना होता है मसाला डालने के अद फ्लेम को लो कर लेना है एकदम फ्लेम को लो कर लेना है लो फ्लेम पे मसाला अच्छे से मिक्स होना चाहिए यह देखे बहुत आ चारों तरफ फैल भी जाए और चिकन हमारा ऐच्छे से और थोड़ा कूं हो जाए तो यह देखे pair पाणी मैने डाला पाणी डालने के बाद अच्छे से चला लेनाया है चलानी के बाद इसे धक डिनाए है फांच मिनेट के लिए लो फ्लेम पे रखानाया मैंने लो फिलेम पे रखा था फिर ढकन खोल कर ये देखे सारे चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेना है और तुरंत भुन जाता है क्योंकि पानी हमने बहुत जादा नहीं डाला और ये देखे ये इमली का पल्प है ये जरूर एड़ करें इसे टेश्ट बहुत अच्छा आता ह अगर आपके पास इमली नहीं है तो आप नीम्बू डाले पर डाले जरूर और इमली का पल्प डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर ले चट पटा खटा पन जब आप खाएंगे ना तब आपको पता चलेगा ग्रेवी वाला तो आपने बहुत खाया चिकन बट ये चिकन त पाराटे के साथ बहुत अच्छा लगता है या फिर नॉर्माल पाराटे के साथ भी आप कहा सकते हैं ऐसे भी खा सकते हैं पर रेसिपी जरूर ट्राय करे और मेरी वीडियो अच्छी लगई हो तो प्लीज लाइक करे शेयर करे सब्सक्राइब जरूर करे